दो लाइनें हिंदुस्तान के लिए। ना सरकार मेरी है ना रोब मेरा है, ना सरकार मेरी है ना रोब मेरा है, ना बड़ा सा नाम मेरा है। मुझे तो सिर्फ एक छोटी सी बात का गौरव है, मैं हिंदुस्तान का हूं और हिंदुस्तान मेरा है। जय हिंद। मैं विवेक पथरिया आपका पीवीएस में स्वागत करता हूं। Number system exercise one point four level one का पार्ट थ्री करेंगे और बहुत ही अच्छे क्वेश्चन है, एग्जाम में आते हैं भैया, ठीक है ना। तो ध्यान से देखना, दोनों क्वेश्चन सेम है लेकिन डिजिट अलग है। करने के दोनों का तरीका सेम है, दोनों ब्रदर और सिस्टर ही है। जैसे आप मेरे हो। Give two rational number lying between zero point two three, two double three, two triple three, two double three, double three two और नॉन टर्मिनेटिंग नंबर है, चलता जाएगा। And zero point two one, two double one, two triple one, two double one double one two. इसके बीच में हमें दो रेशनल नंबर बताने हैं। बिल्कुल इजी है, लेकिन लिखने का जो हमारा तरीका होगा वो स्टैंडर्ड होगा, तो ध्यान रखना। लेट हम एज्यूम कर रहे हैं कि ए जो है ना हमारा, ऐसे ले रहे हैं, कुछ भी ले सकते हो आप, भी कुछ भी ले सकते हो। Zero point two three two double three, ये जो नंबर दे रखे ना वही वापस लिख रहा हूँ, टू डबल थ्री, कुछ अजूबा नहीं लिख रहा हूँ अभी मैं, two double three double three और टू, ठीक है। इसको मैंने ए मान लिया, बी मान लेते हैं सेकंड वाले को, इसको टू, एक second, zero point two one two double one two double triple one two double one double one और टू, ठोको ताली, ठीक है। तो ए और बी हमने ये मान लिया कि ए हमारा ये है और बी हमारा ये। अब ये कह रहा है इनके बीच में हमें दो रेशनल नंबर बताने हैं जो इसके बीच में लाई करेगा, ऐसे गिरा हुआ रहेगा। तो ध्यान रखना, देखो एक नंबर हम, आप कुछ भी नंबर मान सक मान सकते हो, लेकिन वो नंबर इसके बीच में आना चाहिए, बस ये ध्यान रखना है। तो देखो जीरो पॉइंट टू वन है और यहाँ पर क्या है जीरो पॉइंट टू थ्री है, मतलब इसके बीच में क्या बच गया, जीरो पॉइंट टू टू बच गया। तो जीरो पॉइंट टू ले लो, जीरो पॉइंट टू टू, ठीक है। इसको थोड़ा बड़ा लिखूं आपको क्लियर दिख जाएगा। जीरो पॉइंट टू टू समझ में आया ना कैसे आया। जीरो पॉइंट टू वन, आगे वाले नंबर को जाने दो, zero point two one, zero point two three, इसके बीच में नंबर कौन सा आ रहा है, जीरो पॉइंट टू टू बच रहा है। और हमें ये बताना है कि दोनों के बीच में दो नंबर बताना है। एक नंबर तो ये हो गया, अब इसी से आगे नंबर दूसरा बढ़ा लो, है ना, जीरो पॉइंट टू two one one two two ऐसे चलता जाएगा, ठीक है। ये दो नंबर वो होंगे जो आपके लाई करेंगे इसके बीच में, और देखो इससे कम भी है, जीरो पॉइंट टू वन से तो ज़्यादा है जीरो पॉइंट टू टू, और जीरो पॉइंट टू थ्री से हमारा कम है, ठीक है। तो ये वो दो ही नंबर है जिसको हम ढूंढ रहे थे, two rational number, two rational number, ये वही नंबर है जो इसके बीच में लाई करेंगे। ध्यान रखना इसके बीच में लाई करनी चाहिए, सेम टू सेम ऐसा ये भी सेम टू सेम, कुछ भी चेंजेस नहीं है, सेम है वही। लेट ए मान लो इसको, इस वाले नंबर को zero point five one five one one five triple one five double one double one और फाइव, और इसको मान लो B zero point five three five double three five triple three, और यहाँ पर है ना ट्रिपल थ्री होना चाहिए था। एक बार मैं चेक कर लेता हूँ क्वेश्चन को बुक के अंदर। हाँ, यहाँ पर है ना ट्रिपल थ्री करना इसको, फिर ये हो जाएगा यहाँ पर, ये ऐसे होगा फाइव डबल थ्री फाइव ऐसे चलता जाएगा, तो ये हो जाएगा five double three double three five, ठीक है ना, ऐसे नंबर है ये। ओके, अच्छा यहाँ पर एक थ्री और आएगा, अब ठीक है, ठीक है ना। ये क्वेश्चन है हमारा, ए हमने इसको मान लिया, बी हमने इसको मान लिया, इसके बीच में हमें दो नंबर बताने हैं। सेम वापस वही, जैसे टू वन और टू थ्री के बीच में हमने क्या निकाला, टू टू निकाला ना, वैसे देखो five one zero point five one, decimal के बाद में दो डिजिट तक देख लो, बाकी को मरने दो, तो ये हो जाएगा हमारा जीरो पॉइंट फाइव वन और जीरो पॉइंट फाइव थ्री, ठीक है। इसके बीच में कौन सा नंबर आ रहा है हमारा, zero point five two, very good. Five one और फाइव टू के थ्री के बाद क्या आता है, फाइव टू तो आएगा, तो ये हो जाएगा x equal to zero point five two. अब इसी से आप कोई सा भी नंबर बना सकते हो, ठीक है ना, आपकी जो इच्छा हो। तो इसमें क्या करो, zero point five two zero five two zero है ना, ऐसे नंबर बना लो, दो ही तो नंबर बनाने, तो यही हो जाएगा हमारा टू रेशनल नंबर। हमें क्या ध्यान रखना है, बस डेसिमल के बाद में दो डिजिट का देख लो, बस दो डिजिट का। फाइव वन है और यहाँ फाइव थ्री है, तो यहाँ पर क्या बच गया, वन और थ्री में क्या आएगा, टू आएगा, तो एक नंबर टू हो गया और टू के आगे नंबर बढ़ा दो, ठीक है। इसमें भी ऐसे ही किया, टू वन था, टू थ्री था, एक नंबर क्या आ गया टू, वन और थ्री के बीच में क्या आएगा, टू आएगा, तो यहाँ पर टू लेके और उसके आगे नंबर बढ़ा दिए। आप और दूसरे नंबर भी ले सकते हो, लेकिन ये नंबर तो फिक्स है, ठीक है। फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लो, आगे बढ़ते हैं फिर।
Next question number eight है हमारा, फाइंड वन इरेशनल नंबर हमें बताना। इन दोनों के बीच में हमें एक इरेशनल नंबर बताना है हमें, ठीक है ना। तो देखो वही करेंगे फिर से, तरीका तो वही होगा हमारा, zero point two one zero one, इसको हम क्या मानेंगे, ए मान लो और उसको मान लो B, zero point two two two, ठीक है ना, मान लिया। अब उसके बाद हमें क्या करना है, इन इसके बीच में एक इरेशनल नंबर बताना है। तो देखो ध्यान से देखना, zero point two one zero point two one है यहाँ पर और यहाँ पर क्या है जीरो पॉइंट टू टू, ठीक है, जीरो पॉइंट टू वन और यहाँ पर है जीरो पॉइंट टू। अब यहाँ पर वन है और यहाँ पर टू है, तो सीक्वेंस में ही है, तो आगे बढ़ो, zero point two one zero, zero point two two two, तो यहाँ पर क्या आ रहा है जीरो और यहाँ पर क्या आ रहा है टू, इसका मतलब यहाँ पर क्या डिफरेंस आ रहा है, वन आ रहा है यहाँ पर एक डिफरेंस, तो हम वन ही लेंगे यहाँ पर, zero point two one one zero, one one double zero, one one triple zero, कुछ भी लेते जाओ आगे चलते जाओ, one one double zero double zero. देखो वापस समझा रहा हूं मैं आपको, यहाँ पर है जीरो पॉइंट टू वन, हमें इसके बीच में एक इरेशनल नंबर निकालना है, इसके बीच में, दोनों के बीच में, तो ये क्या है जीरो पॉइंट टू वन और यहाँ पर है जीरो पॉइंट टू टू, तो वन और टू के बीच में डिफरेंस ही नहीं है तो नंबर निकल ही नहीं सकता। अब आगे बढ़ो, zero point two one zero, zero point two two two, तो यहाँ पर जीरो है यहाँ पर टू है, इसका मतलब बीच में क्या बच गया, वन बच गया, तो हम उसी चीज़ को ले लेंगे zero point two one one zero, one one double zero, one one triple zero, ऐसे आगे निकलता जाएगा। तो यही वो हमारा क्या होगा, इरेशनल नंबर होगा, ठीक है, क्लियर है। यही वो हमारा इरेशनल नंबर है जो हमें इसके बीच में लाई कर रहा है और निकालना था। सेम वैसा ही उसको करेंगे, फाइव अपॉन सेवन, ठीक है ना, और नाइन अपॉन इलेवन। सबसे पहले आप अगर इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो तो फटाफट से ले लो, ले लिया। इधर देखो फाइव में अगर सेवन से डिवाइड करेंगे तो ये हो जाएगा zero point seven one four two eight five, एक बार देख लेना यही होगा क्या। और नाइन में इलेवन से करेंगे तो ये होगा जीरो पॉइंट एट वन, ठीक है ना, zero point seven one four two eight five और जीरो पॉइंट एट वन के ऊपर बार आया। बार इसलिए लगाया क्योंकि यही नंबर हमारे क्या होंगे, रिपीटिंग होंगे। और नाइन में अगर इलेवन से डिवाइड करोगे तो eighty one eighty one eighty one आएगा, इसलिए मैंने इसके ऊपर बार लगा दिया। अब हमें क्या करा है, find three different irrational number between the rational number. ये दो रेशनल नंबर के बीच में हमें तीन इरेशनल नंबर बताने हैं। तो देखो पहला कौन सा हो जाएगा, थ्री थ्री इरेशनल नंबर, Three irrational number, ये हो जाएगा हमारा, देखो पहला हो जाएगा हमारा zero point seven three zero, seven three double zero. देखो यहाँ पर क्या आ रहा है हमारा सेवन वन और यहाँ पर आ रहा है एट वन। तो हम कुछ कोई से भी नंबर ले सकते हैं, लेकिन ध्यान रखना है हमें इरेशनल नंबर होना चाहिए। यहाँ पर सेवन टू भी ले सकते थे, लेकिन वो हमारा कन्वर्ट दूसरे में हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या कर लिया अपन ने, सब जगह अपन और नंबर ले लेंगे, seven three triple zero, seven three double zero double zero, एक नंबर ये हो गया। अब सब में आप क्या करो, और नंबर ले लो। दूसरा नंबर हो जाएगा zero point seven five zero, seven five double zero, seven five triple zero और seven five double zero double zero. अरे समझ में आया? ओके, ठोको ताली। Zero point seven nine zero, seven nine double zero, seven nine triple zero, seven nine double zero double zero, ठीक है ना। ये तीन इरेशनल नंबर हमारे होंगे इन दोनों के बीच में। आप दूसरे भी ले सकते हो, लेकिन ध्यान रखना वो इरेशनल नंबर ही, ही हो, ठीक है ना। इन दोनों के बीच में मैंने ये लिया, ये भी ले सकते हो आप, दूसरे भी ले सकते हो। फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लो इसका, ठीक है। देखो मेरी बात सुनो, ये जो क्वेश्चन है ना, इसका सीधा सा एक ही लॉजिक है कि दोनों नंबर को पकड़ो, इन दोनों नंबर को, और एक ही डिजिट के बाद कंपैरिजन करते जाओ। जैसे टू है तो फिर टू के देखो, इसके बीच में कोई डिफरेंस ही नहीं, नंबर कैसे निकलेगा। फिर ये वन है और ये टू है, वन के बाद ही टू आता है, डिफरेंस बिल्कुल भी नहीं है। जीरो है और टू है, इसका मतलब यहाँ पर क्या डिफरेंस आ गया, वन का डिफरेंस आ गया, क्योंकि जीरो के बाद वन आएगा और टू से कम चाहिए तो वन आ गया, तो इसलिए हमने ये नंबर ले लिया। ऐसे आपको डिफरेंस करके रैशनल नंबर और इरेशनल नंबर निकालने हैं, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, और ध्यान रखना वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो ताकि इंडिया में सभी स्टूडेंट्स, जो बच्चे नहीं पढ़ पाते पैसों की वजह से, है ना, और इकोनॉमिक कंडीशन उनकी सही नहीं होती है, तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है हाथ जोड़ के कि सब तक ये वीडियो पहुंचाओ, ताकि कोई बच्चा इंडिया का ये ना कहे कि अनएम्प्लॉयमेंट इसलिए बढ़ा क्योंकि मैं पढ़ नहीं पाया। तो मैं चाहता हूं कि सभी बच्चे पढ़े, ठीक है ना। कोई सा भी बच्चा हो उसको कम से कम दो चीज़ें मिलना बहुत ज़रूरी, एक तो खाना और एक स्टडी, पढ़ाई, ये दोनों बहुत ज़रूरी नेसेसरी है, ठीक है ना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब आप वीडियो को शेयर कर दो, लाइक कर दो और सब्सक्राइब जरूर करो। और एक बहुत इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट करने वाला हूं मैं आपके लिए, और वो क्या होगा जल्दी बता दिया जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और अपने स्वास्थ्य का जरूर ध्यान रखें। Bye bye, take care, love you.